बेलगाम बढ़ते पेट्रोल डीजल के दाम और महंगाई के विरोध में बीजेपी दफ्तर घेरने रायगढ़ एनएसयूआई ने विशाल रैली निकाली। पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार रायगढ़ एनएसयूआई के जाबाज कार्यकर्ताओं ने देश में मोदी और बीजेपी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार के खिलाफ जोरदार आवाज बुलंद की। जब से केंद्र में बीजेपी की सरकार आई है तब से कमर तोड़ महंगाई है, ये कहना है युवा कार्यकर्ताओं का। सैकड़ों की संख्या में आज कांग्रेस कार्यालय से ये कार्यकर्ता गण युवा नेता राकेश पांडे की अगुवाई में बीजेपी कार्यालय के सामने प्रदर्शन करते हुए निकल पड़े थे, जहां पुलिस ने पुलिस अधीक्षक कार्यालय के सामने बैरिकेड्स लगाकर सभी को रोक लिया। पुलिस के रोके जाने के बाद कार्यकर्ता वहीं बैठकर नारेबाजी करने लगे और सड़क में ही सभा शुरू कर दी, जिसको रायगढ़ विधायक प्रकाश नायक, शहर कांग्रेस अध्यक्ष अनिल शुक्ला व सभापति जयंत ठेठवार ने संबोधित किया। विरोध प्रदर्शन के कार्यक्रम में संगठन ने जोरदार ताकत दिखाई। कार्यक्रम में भारी भरकम युवा कार्यकर्ता मौजूद रहे। केंद्र के खिलाफ महंगाई व अन्य मुद्दों पर ये युवा हमेशा आवाज उठाते रहते हैं। आज का विरोध प्रदर्शन आक्रामक था। युवा नेताओं ने डायरेक्ट बीजेपी पर निशाना साधा है कि केंद्र की बीजेपी सरकार ही इस बेतहाशा महंगाई के लिए जिम्मेवार है। आज के कार्यक्रम को सफल बनाने में पार्षद व छात्र नेता आरिफ हुसैन, छात्र नेता साकिब अनवर की प्रमुख भूमिका रही। आज के इस प्रदर्शन में प्रमुख रूप से रायगढ़ विधायक प्रकाश नायक, जिला शहर कांग्रेस के अध्यक्ष अनिल शुक्ला, नगर निगम सभापति जयंत ठेठवार, महामंत्री शाखा यादव, ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष विकास ठेठवार सहित सैकड़ों की संख्या में एनएसयूआई के कार्यकर्ता उपस्थित रहे।
अपने आकाओं से बात करो, अपने आकाओं को कहो कि मध्यम वर्गीय इस महंगाई की मार से बहुत त्रस्त है। तो आज हम इसके तहत भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय को घेरना चाहते थे, जिससे जनता के बीच ये मैसेज जाए कि भारतीय जनता पार्टी महंगाई में रोक लगाने में नाकामयाब हो गई है।
रायगढ़ पुलिस ने, प्रशासन ने हमारा रास्ता रोक दिया बैरिकेडिंग लगाकर, लेकिन हम लोगों ने एक संकेत दिया है कि अगर जल्द से जल्द केंद्र की सरकार इस मुद्दे पर गंभीर नहीं हुई, अगर महंगाई कम नहीं हुई, तो ये तो एक टेलर था, पिक्चर अभी मेरे बाकी है मेरे दोस्त भाजपा वालों, आप लोग को रहने नहीं दिया जाएगा, ना आपकी सरकार को रहने दिया जाएगा।